हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं MP PATWARI के लिए मैथ के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा और जो भी मेरा दोस्त इस वीडियो को पहली बार देख रहा है तो नीचे रेड कलर का बटन दबा करके घंटी का आइकन ऑन रखे दोस्त, ताकि जितनी भी लेटेस्ट वीडियो आती रहे उनका मैसेज आपके पास पहुँचता रहे। दोस्तों, नीचे जो आपको रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है, आपको वो दबाने के बाद उसके बराबर में फिर एक बेल आइकन आता है, वो भी ऑन करना होता है, तभी आपके पास मैसेज जाने स्टार्ट होते हैं, क्योंकि यूट्यूब की तरफ से अब मैसेज नहीं जा रहे हैं। जब तक आप घंटी का आइकन ऑन नहीं करते हैं तो आपके पास मैसेज नहीं जाते, तो इस चीज़ का ध्यान रखें, ठीक है। ऑन होने के बाद में उसके ऊपर दो टिक आ जाते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और प्लीज़ हो सके तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। और जिनका अभी तक सत्ताईस अट्ठाईस दिसंबर को एग्जाम बचा हुआ है, सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस दिसंबर को, तो वो चैनल के साथ में कंटिन्यूसली बने रहे, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो मैं अपलोड करता रहूँगा, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, एक वस्तु को किसी मूल्य पर बेचने पर एक व्यक्ति को 20% का लाभ होता है, यदि वह उसे दो गुने मूल्य पर बेचे तो कितने प्रतिशत लाभ होगा? तो दोस्तों, हम पे सबसे पहले हमें अगर किसी भी डिजिट नहीं दी हुई है तो हम सीपी मान लेते हैं 100, और उसे 20% का लाभ होता है जब वो के बेचता है, एक व्यक्ति को बेचता है तो 20% के लाभ पर बेचता है, तो यानी कि उसे 120 पर बेच देगा भाई। अगर उसकी सीपी 100 है और उसे 20% का लाभ कमा के बेच दिया तो 120 पर बेच दिया, इतनी बात समझ में आ गई। यदि वह उसे दोगुने पर बेचे, यानी कि उसका सेलिंग प्राइस जितना भी है उसका दो गुना कर दे तो उसका कितना हो जाएगा 240। उसे दो गुने पर बेचे तो 120 इंटू दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा 240। तो उसे प्रॉफिट कितना होगा, ये इन्होंने पूछा यदि वह उसे दो गुने पर मूल्य पर बेचे तो उसे कितना प्रतिशत लाभ होगा। तो दोस्तों उसका सीपी तो अभी भी 100 ही है ना भाई, और उसे बेच दिया दो गुने पे यानी कि 240 पे, तो कितने का प्रॉफिट हो गया उसे 140 का उसे प्रॉफिट हो गया। तो अब इसे हम परसेंटेज में निकाल लेंगे, बस ये इतना सिंपल सा क्वेश्चन है कि 140 और भाग कर देंगे 100 से, क्योंकि सीपी पर ही हमेशा प्रॉफिट निकलता है, और गुना भी 100 से कर देंगे तो 140 प्रॉफिट आ जाएगा, ठीक है, 140%। ठीक है दोस्तों, अगर आपकी समझ में नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, मैं आपको वहाँ पे भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। नेक्स्ट चलते हैं, आपके प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो इसलिए मैंने प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन लिए हैं। एक द्रुत व्यापारी किसी सामान को 800 रुपये में खरीदकर उसका मूल्य 1200 रुपये अंकित कर देता है तथा अंकित मूल्य पर उसे अपने 10% का छूट भी देने का प्रावधान बना रखा है। बताओ उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ होता है। तो यदि अगर एक व्यापारी है जिसने ये 800 रुपये का खरीद कर उस पर बारह सौ रुपये एम पी यानी कि मार्केट प्राइस, अंकित मूल्य है, मार्केट प्राइस होता है ना भाई, उसे बारह सौ रुपये पे उसने रख दिया और फिर उसके बाद में दस प्रतिशत की छूट दे रहा है तो लाभ कितना कमाएगा। तो हमें बारह सौ रुपये उसने अंकित मूल्य करते दस प्रतिशत की छूट देता है, यानी कि एक सौ बीस की, एक सौ बीस रुपये की मान लो, ठीक है, छूट दे रहा है।
तो एक बारह सौ में से एक सौ बीस माइनस करेंगे तो कितना, एक हज़ार अस्सी। अब वो एक हज़ार अस्सी में उसे बेच रहा है, ये इतनी चीज़ समझ में आ गई। और चीज़ उसने कितने की खरीदी है, वो जो ये वस्तु है वो उसने आठ सौ रुपये की खरीदी है। तो एक हज़ार अस्सी में से आठ सौ माइनस करेंगे तो दो सौ अस्सी हमारे पास बच गया। ठीक है, अब इन्होंने पूछा है कि उसे कितना प्रतिशत प्रॉफिट हो रहा है। तो प्रॉफिट तो हमेशा भाई मैंने अभी आपको बताया कि सीपी पे निकलता है, तो सीपी कितना है हमारा आठ सौ और प्रॉफिट उसे कितना हुआ है दो सौ अस्सी। तो दो सौ अस्सी बटे आठ सौ और इंटू कर देंगे हम, गुणा कर देंगे सौ से, तो कितना आ जाएगा पैंतीस प्रतिशत आपका प्रॉफिट आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यही था इसका आंसर। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, एक क्वेश्चन लिया मैंने आपका नल और टंकी से। तो इसमें क्वेश्चन में क्या है, दो नल तीन घंटे में चार घंटे में भर सकते हैं। किसी टंकी को दो नल तीन और चार घंटे में भर सकते हैं, एक दो घंटे में उसे खाली कर सकता है। यदि तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो कितनी देर में भरेगा? यानी कि दो तीन नल हैं, तीन में से दो भरते हैं और एक पानी निकालता है। तो हमें सबसे पहले जैसे टाइम एंड वर्क करते हैं वैसे ही इसको करेंगे। ए तीन घंटे में बढ़ता है, बी चार घंटे में बढ़ता है और सी उसे, सी जो नल है उसे वो दो घंटे में खाली कर देता है। तो तीनों को हमने लिख लिया। अब जी जो इसे खाली करता है उसे उसके सामने लगा लेंगे माइनस का निशान, ठीक है, माइनस का चिन्ह लगा लेंगे। तो अब सिंपल क्वेश्चन करेंगे हम, वही इनका एलसीएम ले लेंगे बारह, यानी कि बारह उस टैंक की कैपेसिटी आ गई। ए तीन घंटे में बढ़ता है तो क्या, क्या बढ़ता है, ये बारह जो पानी है, ये समझ लो बारह यूनिट पानी जो है इसको तीन घंटे में बढ़ता है ए। तो एक घंटे में कितना बढ़ता है, चार, तीन, बारह को तीन से भाग कर देंगे तो चार आ जाएगा। ऐसे बी बढ़ता है तीन, तीन यूनिट एक घंटे में बढ़ता है और टोटल चार घंटे में बढ़ देता है बारह को। ऐसे ही सी बारह को दो से भाग करेंगे तो सी छः घंटे में इसको छः यूनिट एक घंटे में निकालता है, तो दो घंटे में इसको खाली कर देता है। ये इतनी चीज़ पहले आपकी समझ में आ गई होगी। ये चीज़ अगर ये क्लियर हो गया तो बस आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया। अब जो माइनस का है उसे माइनस कर लेंगे। मैं एक बार ये हटा देता हूँ। चार तीन सात और सात में से छः माइनस करेंगे तो एक बच जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये चार यूनिट एक घंटे में पहुँचाता है, बी तीन यूनिट एक घंटे में पहुँचाता है, सी एक घंटे में छः यूनिट निकाल देता है। तो सात यूनिट ये एक घंटे में पहुँचाते हैं और ये एक घंटे में ही छः यूनिट निकाल लेते हैं, तो एक यूनिट पानी जाता है सिर्फ एक घंटे में। अगर बात करी जाए तो बारह यूनिट टोटल पानी पहुँचाना है टैंक में, तो एक घंटे में एक यूनिट जा रहा है तो बारह घंटे में टैंक भरेगा भाई, ठीक है। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपका समझ में आ गया। अगर नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछेगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन और देख लेते हैं आपका। नेक्स्ट है, कोई व्यक्ति एक ही चाल से चलकर 200 किलोमीटर की यात्रा को एक बटे चार भाग को चार घंटे में तय करता है तो शेष दूरी कित-, उसी चाल से कितनी दे-, देर में पूरी करेगा? दोस्तों 200 किलोमीटर लंबी कोई भी दूरी है, उसमें एक व्यक्ति उसे उसका एक बटे चार भाग चार घंटे में कंप्लीट कर लेता है। 200 किलोमीटर का एक बटे चार भाग चार घंटे में कंप्लीट कर लेता है, तो शेष भाग भी उसी स्पीड से कितनी देर में पूरा करेगा, इन्होंने पूछा है। तो 200 किलोमीटर का एक बटे चार भाग पचास किलो, पचास किलोमीटर हो गया भाई, ठीक है। पचास किलोमीटर को वो कितनी देर में पूरा करता है, चार घंटे में। तो उसकी स्पीड हम निकाल लेंगे, पचास किलोमीटर यानी दूरी अपॉन समय, चाल की स्पीड क्या होती है भाई, दूरी अपॉन समय। तो वो पचास किलोमीटर प्रति घंटे की, पचास किलोमीटर गया चार घंटे में, तो बारह पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलकर गया वो भाई। उसने चार घंटे में पचास किलोमीटर तय कर लिया जितना भी उसने रास्ता, तो उसमें कितनी स्पीड से चला वो, पचास को चार से भाग कर देंगे सिंपल, तो बारह पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चला। तो बचा कितना, दो सौ, दो सौ में से पचास किलोमीटर तो वो चल लिया। अब इन्होंने पूछा शेष को, शेष जो उसकी दूरी बच गई उसे भी अगर उसी स्पीड से चले तो कितनी देर में पूरा कर लेगा। तो डेढ़ सौ को बारह पॉइंट पाँच से किलोमीटर से भाग कर देंगे तो बारह घंटे में उसको कंप्लीट कर लेगा। दोस्तों ये क्वेश्चन अच्छा था, ठीक है। अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। अपने सुझाव जो भी हो, अपना जो भी आपका कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, ठीक है। और प्लीज़ हो सके तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। आपको वीडियो कैसी लगती है वो भी बताएँ। आपके सामने जो चार वीडियो दिख रही है आप ये भी देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ये कट ऑफ वाली वीडियो दिखेगी, आपके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैंने बनाई थी। एक कट ऑफ के लिए मैं आप सोच रहा हूँ कि, अ, बनाऊँ, उसमें आप अपने सभी नंबर बताएं जितने भी आपके आए हैं, ठीक है। तो वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। चलो अभी यहीं पे ही स्टॉप करते हैं वीडियो को। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।